हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सूरज और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे का निशान दबा दीजिए और ऑल सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो सवाल है कि ऐसा हम क्या करें जो हम चाहते हैं वो हमें आसानी से मिल जाए। पहले इसी सवाल पे गौर करते हैं कि जो हम चाहते हैं क्या वो हमें हर कंडीशन में मिल सकता है। ये थोड़ा सोचने वाली क्वेश्चन है, इस पे थोड़ा सा सोच विचार होना चाहिए कि जो हम चाहते हैं क्या वो कोई ज़रूरी है क्या कि हमें मिल ही जाए। क्या सब कुछ हमारे कंट्रोल में है? अगर हम controller and executor of events in this world अगर होते तो हम कह सकते थे कि हाँ, हम जो चाहते हैं वो हमें मिलना चाहिए और मिल के ही रहेगा, पर ऐसा है नहीं। हम सब कुछ कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। क्या हम अपने बर्थ को कंट्रोल करते हैं? क्या हम अपने डेथ को कंट्रोल करते हैं? क्या मेरे मर्जी से हमारा बर्थ होता है? क्या मेरे मर्जी से डेथ होती है? नहीं। तो कोई एक थर्ड पार्टी है, कोई एक 3rd factor है जो मैं कहूँगा कि वो इन सब चीज़ों को गवर्न करती है। तो हमारे लाइफ में भी जो इवेंट्स वगैरह होते रहते हैं ना, अच्छे या बुरे, इसका भी कंट्रोलर और एग्जीक्यूटर कोई दूसरा ही है। अब वो कौन है, अगर हम इसका पता लगाने के लिए अगर चलेंगे तो फिर हमें spirituality में जानी होगी, स्पिरिचुअल वर्ल्ड में जाना होगा। तो उधर अभी नहीं चलते हैं। अभी जो हमारा मटेरियल वर्ल्ड है, ये जो संसार है, ये दुनिया है, इसी से हम इसमें देखते हैं। लेकिन इस क्वेश्चन का जवाब है कि ये एक तरह से कहें तो क्वेश्चन ही गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि ये कोई ज़रूरी नहीं है कि हम जो चाहते हैं वो हमें मिल ही जाए। हाँ, इसमें प्रोबेबिलिटी हो सकती है 90%, 95%, 99% कि हाँ कुछ चीज़ें हम करेंगे तो वो हमें मिल जाए, पर 100% हमें वो चीज़ मिल जाए ये कोई ज़रूरी नहीं है। और ज़रूरी इसलिए नहीं है क्योंकि ये जो दुनिया चल रही है कोई और इसे चला रहा है, हम तो उसके एक कठपुतली हैं जो हम चाहते तो हैं अपना वो करना, लेकिन हम उसको फुल्ली तरीके से नहीं कर सकते क्योंकि हम भी इसी यूनिवर्स का, इसी वर्ल्ड का एक पार्ट हैं, हमें भी कोई दूसरा ही कंट्रोल करता है। सपोज हमें कुछ बनना है या हमें कुछ पाना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा। एक सिद्धांत अभी बीच में आई थी जो बहुत पॉपुलर हुई थी, उसको लोगों ने कहा था Law Of Attraction. अट्रैक्शन का मतलब तो सभी लोगों को पता है। अट्रैक्शन मतलब होता है आकर्षण, मतलब किसी चीज़ से लोभ हो जाना, किसी चीज़ के प्रति दीवाना हो जाना, किसी चीज़ को पाने के लिए बिल्कुल आतुर और व्यग्र हो जाना, इसको बोलते हैं अट्रैक्शन। तो इसको एक सिद्धांत में के रूप में लोगों के सामने रखा गया, जिसका कि नाम रख दिया Law Of Attraction. तो Law Of Attraction है क्या एक्चुअली? Law Of Attraction वो चीज़ है कि सपोज अगर मुझे कोई चीज़ चाहिए तो अब मैं दिन रात उसी के पीछे पड़ा हुआ हूँ, मैं उसी के बारे में दिन रात सोचता हूँ, कैसे मिलेगा, इसके लिए क्या करें, तरह तरह की तरकीब लगाते हैं, तरह तरह के आइडिया बनाते हैं, तरह तरह की तरीक़ों से हम उसको पाने की के बारे में सोचते रहते हैं कि मतलब कैसे मिलेगा, क्या करें, कैसा करें, मतलब 24 घंटे दिमाग अपना वहीं पे लगा रहता है। तो इसको बोलते हैं Law Of Attraction, कि मैं उसको एकदम तहे दिल से चाहता हूँ। वो कहते हैं ना, किसी चीज़ को अगर तुम बहुत ही दिल से चाहते हो तो पूरी कायनात उसे तुमसे मिलाने में लग जाती है। तो मैं कहूँगा कि हाँ, ये बात 90% तक सही है, बिल्कुल सही है कि क्योंकि अगर आप वो कहते हैं ना कि जैसा आप सोचते हो वैसा आप बन जाते हो एक दिन। सपोज अगर आ, मतलब कोई व्यक्ति या कोई, मैं स्टूडेंट की बात कर लेता हूँ कि मतलब वो अगर पढ़ाई में टॉपर बनना चाहता है तो दिन रात इसी फिक्र में रहे कि मुझे टॉपर बनना है, टॉपर बनना है, टॉपर बनना है। तो जब उसकी सोच इस तरह से शुरुआत हो जाएगी ना उसकी कि मुझे एक दिन टॉपर बनना है, तो उसके सोचने से क्या होता है, उसके माइंड में ये चीज़ बैठता चला जाता है। और जब माइंड में कोई चीज़ बैठता चला जाता है तो हम उसी के अकॉर्डिंग एक्शन लेने लगते हैं, एक्ट करने लगते हैं, वैसा ही हम काम करने लगते हैं। और जब वैसा हम काम करने लगते हैं तो हमें वैसा फल मिलने लगता है, और जब वैसा फल मिलने लगता है तो एक दिन हम वो बन जाते हैं। तो मैं कहूँगा कि 90% तक तो Law Of Attraction भी बिल्कुल सही है, लेकिन 10% कहीं ना कहीं 3rd factor भी आ जाता है जो कि हमारे कंट्रोल में नहीं होता है। सपोज हमने बहुत अच्छी तैयारी करके गई थी कोई एग्ज़ाम देने में, बहुत एकदम 100% तैयार था मैं कि इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लूँगा या उस काम को कर लूँगा या कुछ भी, अब बीच में कहीं कुछ गड़बड़ सड़बड़ हो जाती है तो उसके लिए क्या वो आदमी रिस्पॉन्सिबल है? नहीं, कोई एक 3rd factor था जिसने कि बीच में कोई बाधा डाल दी। या कभी ऐसा भी हो जाता है कि हमें उम्मीद नहीं रहती है कि ये चीज़ मुझसे हो जाएगा और वो चीज़ हो जाती है, तो आस नहीं होता है कि अरे यार ये कैसे हो गया। तो कोई 3rd factor था जो जिसने आपसे वो काम करवा लिया। तो ये जो 10% होता है ना, एक थर्ड पार्टी की तरफ भी रहता है और 90% अपने तरफ रहता है। चलो 90% तो अपने तरफ है ना, यानी कि 90% अगर जो हम काम कर रहे हैं तो उसमें चांसेस है, प्रोबेबिलिटी है कि हम 90% उस काम को कर जाएं, तो 90% बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि उस चीज़ में हम सफल होने के मेरे 90% चांसेस हैं। 90% चांसेस मतलब ऑलमोस्ट हम सफल हो ही रहे हैं, 90% कम नहीं होता है। तो कुछ एक परसेंट को दरकिनार करके 90% तक, 95% तक हम उस काम को कर सकते हैं। तो अब ये हम पे भी डिपेंड करता है कि हम उस काम को कर लेंगे। तो कोई भी चीज़ अगर मुझे हासिल करनी है तो उसके लिए सबसे पहले मुझे ना दिन रात उसके बारे में सोचना पड़ेगा। सोचते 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 हम उसको एक्शन में भी लेने लग जाएंगे। एक्शन में लेने लग जाएंगे तो उस काम को हम उसी शिद्दत से करने लग जाएंगे, और उस काम को या उस चीज़ को अगर हम शिद्दत से करने लग गए तो एक न एक दिन ये परफेक्ट बात है कि वो चीज़ हमें मिल जाएगा। तो मैं spirituality की तरफ नहीं गया, वो 3rd factor क्या है क्या नहीं है तो मैंने उधर उधर कोई भी मतलब आप लोगों को हिंट भी नहीं दिया कि वो क्या है, बट मैं थोड़ा सा बता सकता हूँ कि वो चीज़ अगर आप जानना चाहते हैं तो आपको आध्यात्म में जाना पड़ेगा, घुसना पड़ेगा, वहाँ से आपको पता चलेगा कि मतलब उधर क्या चीज़ है। तो अभी उधर नहीं चलते हैं, अभी जो अपना इधर का जो टारगेट है उसी पे फोकस करते हैं। बताने को मैं उधर वाला भी चीज़ बता सकता हूँ, लेकिन टाइम आएगा तो मैं धीरे धीरे सब कुछ बताऊँगा आपको, क्योंकि मुझे एक तरह से अगर मैं कहूँ तो मुझे ओवरऑल इस मटेरियल वर्ल्ड का और उस स्पिरिचुअल वर्ल्ड का दोनों का ही नॉलेज है। तो मैं बताने को तो मैं आपको उधर भी ले जा सकता हूँ और बताने को मैं इधर भी आपको रख सकता हूँ। तो आप उससे जुड़े रहिए, मैं ऐसे ही वीडियोज़, इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आपके पास लाता रहूँगा और आपको दोनों जगहों से वाकिफ़ कराऊंगा और दोनों को कैसे आपस में तालमेल बना करके रखते हैं, कैसे बैलेंस करके रखते हैं कि अपना इधर का काम भी अच्छा से चलता रहे और उधर का काम भी अच्छा से चलता रहे। तो इसके लिए मुझे आपसे या आपको मैं कहूँ कि मुझसे जुड़ना पड़ेगा और जुड़ने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का निशान दबा दीजिए और ऑल सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको मेरे इसी तरह के अपकमिंग वीडियोज़ आपके सामने आते रहें। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ अलग नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।